हेलो एवरीवन, स्वागत है दोस्तों एक बार फिर से आप सबका हमारे इस यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों बहुत दिनों से बहुत सारे स्टूडेंट्स के डिमांड आ रहे थे कि सर housekeeping staff का Skill Test कैसे कंडक्ट कराया जाता है। जी हाँ दोस्तों, आज का जो हमारा वीडियो रहने वाला है इसी के ऊपर बेस्ड रहने वाला है कि आप group C Indian Air Force group C के Skill Test को कैसे दोगे, उसमें क्या कराया जाता है। दोस्तों आज ही के दिन यानी 30 तारीख को आज एक स्टूडेंट का आपका जो है housekeeping staff का आपका Skill Test कंडक्ट कराया गया दोस्तों। तो उसको क्या-क्या कराया गया है मैं आपको दिखाता हूँ आगे। उससे पहले दोस्तों अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आ रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि आपको आगे आने वाले जितने भी अपडेट्स हो Indian Air Force group C का रिगार्डिंग सबसे पहले मिले। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले दोस्तों बात करूँ Indian Air Force skill test के बारे में दोस्तों, तो ये जो टेस्ट होता है आपका रिटन एग्जामिनेशन के बाद होता है। रिटन एग्जाम जब आप क्वालिफाई कर लेते हो दोस्तों तो उसके बाद आपको Skill Test के लिए बुलाया जाता है और यहाँ पे कुछ आपको वर्क्स करवाए जाते हैं। वो किस तरह के वर्क्स होते हैं दोस्तों मैं आपको आगे दिखाता हूँ। तो सबसे पहले दोस्तों जैसा कि आप मेरे स्क्रीन के ऊपर देख पा रहे हो कि ये जो है एक मैसेज है, व्हाट्सअप मैसेज है। यहाँ पर दिखा हुआ लिखा हुआ है दोस्तों कि हेलो सर, आ, मेरा कानपुर से HKS का Skill Test का admit card आया है। मीन्स कि housekeeping staff का किसका, तो कानपुर का आपका admit card आया है, ठीक है। तो दोस्तों इसीलिए आपको मैं बताता हूँ हमेशा कि जो आपका Skill Test का admit card है दोस्तों बाई पोस्ट ही आपके घर आता है, बाई पोस्ट आपके घर पे इसको डिलीवर किया जाता है। तो इस वजह से आपको परेशान नहीं होना है और आपको हमेशा अपने पोस्ट ऑफिस से पता करते रहना है कि आपका admit card आया है या नहीं। तो दोस्तों इनका जो Skill Test था 30 सितंबर को, यानी आज ही का दिन था, इनका रिपोर्टिंग टाइम था सुबह में 8 बजे, ठीक है। तो फिर मैंने यहाँ से उनसे कहा कि सेंड मी your admit card, तो उन्होंने अपना admit card भेजा। दोस्तों मैं इसको दिखा नहीं सकता हूँ इसलिए आगे बढ़ते हैं। तो ये था दोस्तों उनका admit card जहाँ पे मेंशन किया हुआ था, पोस्ट था इनका housekeeping staff और 27 अगस्त को इनका एग्जामिनेशन हुआ था और इनको रिपोर्ट कब करना था दोस्तों, तो 30 सितंबर को। यहाँ पे आप देख पा रहे हो सुबह में 8 बजे, कहाँ पे, तो एयरफोर्स स्टेशन कानपुर। तो कानपुर एयरफोर्स स्टेशन के जिनका भी admit card आया था और जिनका भी जिन ट्रेड्स का admit card है मीन्स की आया है उनके एग्जामिनेशन के लिए, तो अगर वो अपना एग्जाम रिव्यू दोस्तों देना चाहते हैं तो हमारे TELEGRAM ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हैं, लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है। उसके, उसके बाद दोस्तों देखते हैं कि उन्होंने क्या बताया कि क्या कराया गया housekeeping staff के Skill Test में। तो सबसे पहले दोस्तों इन्होंने कहा कि 5 पोस्ट था सर और 44 लड़के आए थे, यानी 5 पोस्ट पे 44 लड़कों को बुलाया गया था housekeeping staff के Skill Test के लिए। उसके बाद दोस्तों उन्होंने कहा कि डॉक्यूमेंट चेक किया गया, मीन्स कि पहला आपका स्टेप कि जैसे ही आप विजिट करोगे Skill Test के लिए आपका डॉक्यूमेंट चेक किया जाएगा। उसके बाद दोस्तों उन्होंने कहा कि मुझे बस में बैठा करके ले गया गया, ले जाया गया, मीन्स कि उनको बस से जहाँ पे ले जाया गया, कहाँ पे ले गया, तो एयरफोर्स स्टेशन पर उनको ले गया, गया, ले जाया गया वहाँ पे जहाँ पे उनका Skill Test कंडक्ट करवाना था। उसके बाद दोस्तों वहाँ साफ़ सफाई करवाई, इन लोगों से साफ़ सफाई करवाई। उसके बाद सात सात का ग्रुप बनाया था, मीन्स कि सात सात स्टूडेंट के जो 44 स्टूडेंट गए थे उनमें से सात सात स्टूडेंट का ग्रुप बनाया। उसके बाद दोस्तों ग्राउंड मैं थर्ड ग्रुप में था। ये जो थे ये थर्ड ग्रुप में थे। यहाँ पर लिखते हैं कि मैं थर्ड ग्रुप में था, पहले ग्रुप से बाथरूम साफ़ करवाया और बाकी सबसे झाड़ू पोछा और घास कटवाई। दोस्तों ये housekeeping staff का आपका जो है ये housekeeping staff का जो Skill Test है उसमें दोस्तों यही वर्क आपसे कराए गए। मीन्स कि आपको बाथरूम साफ़ करवाया गया इनसे, उसके बाद झाड़ू पोछा और जो घास कटवाया जाता है, मीन्स कि जो हाउस के अगल बगल घास वगैरह हो जाते हैं उनको क्लीन करवाया गया। उसके बाद दोस्तों रिजल्ट का बोला पोस्ट से आएगा, सुबह आठ बजे रिपोर्टिंग टाइम थी और आपका साढ़े तीन बजे छोड़ा गया। तो इनका जो दोस्तों रिजल्ट है, मीन्स कि Skill Test का जो रिजल्ट है दोस्तों आपको बाई पोस्ट आपके घर पे आएगा। और आपका जो इनको रिपोर्ट करवाया गया था दोस्तों आठ बजे और इनको छोड़ा गया कितने बजे, साढ़े तीन बजे। तो दोस्तों ये थे आपके जो housekeeping staff के जो Skill Test के बारे में। अब इनका जो इंपॉर्टेंट पॉइंट है दोस्तों आपको मैं यहाँ पे बता देता हूँ। सबसे पहले जब आप Skill Test जाने जाओगे तो आपको वहाँ पे डॉक्यूमेंट्स चेक होंगे। डॉक्यूमेंट्स दोस्तों चेक होंगे। डॉक्यूमेंट्स चेक होने के बाद आपको बस से या फिर अगर एयरफोर्स स्टेशन पे हो तो वहीं पे आपको रहना है, या फिर नहीं हो तो आपको बस से वहाँ पे ले जाया जाएगा। Housekeeping staff के लिए दोस्तों तीसरा स्टेप है कि आपसे वहाँ पे क्लीनिंग करवाई जाएगी। मीन्स कि कैसे आप एक हाउस को क्लीन रख सकते हो। आप जैसे बाथरूम वगैरह साफ़ करवाया गया, झाड़ू या फिर घास वगैरह जो हो गए उनको साफ़ करवाया जाएगा। तो इस तरह के काम आपको करवाए जाएंगे। उसके बाद दोस्तों आपको क्या करवाया जाएगा कि आपसे जितने भी मीन्स की वर्क हो सकते हैं एक हाउस को मेंटेन करने में, आपको उस तरह के वर्क्स को करवाए जाएंगे। उसके बाद दोस्तों जो आपका रिजल्ट है, जो Skill Test का दोस्तों रिजल्ट है, आपको फाइनल रिजल्ट सेंड किया जाएगा पोस्ट ऑफिस के थ्रू, जो कि आपके घर पे आएगा और उसके थ्रू आप ज्वाइनिंग कर सकते हो। तो दोस्तों ये था पूरा प्रोसीजर आपके housekeeping staff का जो आपका ट्रेड है, इसका Skill Test का पूरा प्रोसीजर, जैसा कि मैंने आपको दिखाया इस स्टूडेंट का आज ही है जो कंडक्ट कराया गया था। और Skill Test आपका तीस सितंबर को, जैसा कि आपने admit card में देख ही लिया। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ कि सारी जानकारी आपको समझ में आ गई होगी, और आ गई होगी तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और साथ ही साथ दोस्तों TELEGRAM ग्रुप को ज़रूर से ज़रूर ज्वाइन कीजिएगा, जहाँ पे आपको हर एक अपडेट सबसे पहले मिलता है। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही, तब तक के लिए धन्यवाद, जय हिंद।